है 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 हंड बहुत है यहां पर मैंने भी जैगेट पैनके रखी है और यह फेस भी देखना जरूरी क्यों सोबस बगा फेस ऐसी होता है यार चावी लाना भूल गया हमें इसमी चाल मुड़ा शहर है वह एक टॉप पॉइंट कड़ता है वह वाला यह टॉप पॉइंटर कसार देविगा हलो कर दो शावाज गुड मॉनिंग नमस्कार कैसे हैं आप लोग होप सारे दोफ अच्छे होंग दोस्तों मेरा नाम है सौरव आप देख रहे हैं सौरव पंटि व्लोग और सुबा की बज़रें च्छे बच के अठाइस मिनट और आठ सुबा सुबा का पहला का हम यह है कि पानी बरना क्यूंकि पानी च्छे बर शावे तक आता है पूर नहीं आता है तो इसको बढ़ना पड़ता है सौबच जल्दी उठ के और यह भी देखना जरूरी क्योंकि सौबा शुबा का फ्रेस ऐसे होता है जब हम उठते हैं सोब फिए यहां पर सो रहा है औ काम श्टार्ट कर देते हैं पानी बढ़ने का तो यह है अवारा किछिन और यहां रखा हुआ है यह तो यहां से पानी आता है देखिए उस तो पहाण में सुबर 6 वेश लेके 7 बशे तक और यह पानी आभी चुका है पानी यह पीने वाला है सीद्धा पाण से आता है मोल्ट कर देते हैं स्टार्ट के मोटा स्टार्ट हो गई है और अब चलते हैं बाहर का जो व्यू है वह दिखाता हूँ आपको कल कित्रा बाजल लगे होंगे पक्का डन लगे हैं लगे हैं अरे खुल जा खुल गया है नाइस है यह देखो आप थोड़ा जूम कर वे दिखाता हूँ है यह सब नीचे बादल लगा हुआ है यह देखे आप तो फिल्हाल काम कर लेते हैं ठीक है उपर मोटर में देखके आना है कितना पानी बहरा है कितना नहीं बहरा है यह मेरा गेट है छोटा सा उपक्षो खोल के चलते हैं है सुवा सुवा का माहूल कैसा है दिखाओं आपको यह देखिए पाड़ करना जा रहा मॉर्निंग का अब चल कर देख लेते हैं अब गेट खोल के यह रोड है मैंन रोड अब यार चावी जाना भूल गया हमें लोक लगा है कूद के जाना पड़ेगा कोद गया तो इसको फोल कर देखना है कितनी भरी है कितनी नहीं इसको यहां रख देता हूं मैं अब भरी यह देख आप भर्या बर्या भर्या बर्या यह मोट रहा है और यह देखिए आप यहाँ पर हमने यह बादल लगा हुआ है इस नीचे अलमुड़ा शहर है तो सुबह सुबह का यह जो नजा रहा है तो यह मुझे भी आजकली नसीब हो रहा है क्योंकि हम लोगों ने शिफ्टिंग कर लिए जहां पहले रहते थे अब भान रहते हैं अब यहां रहते हैं तो दोस्तों यह है अलमुड़ा शहर अलमुड़ा शहर की उपर की जगाह है कसार देवी रोड है तो वहां की रोड है यह मैन रूड यासि कि होई टोप पॉइंट बढ़ता है सरह देभी का और इसके नीचे सारा अलमुड़ा शहर है जो अभी बादलो नीचे समक्राइब को है यह यह देकYour कि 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 की कि कि कर दो जलके में सड़कों पे बैठा पलकों पे हर दिन जलाता मैं अपनी ही शर्तों पे जक्मों से बैदा लाहू पोचा पर दो पर दोस्तों देखो ठंड बहुत है यहां पर मैंने भी जैगेट पैनके रखी है तो बहुत ही जादा है थोड़ी देर में यह वाला यह अधा जाएगा बादल एक घंटे के अंदर और फिर उसका बात को मौसन भीखांगा आपको मैं जब ठंड बढ़ती है तो वहाँ पर सामने हमाले का पाहर दिखाई देता है तो दोस्तों अधिकतर टूरिस्ट इसी रोड में आते हैं क्योंकि यहां से यह रोड ऐसे जाके इधर घूमके जाके और यह टॉप जगा है वह सामने उपर आपको दिखा दूम्हा बोला आता ह पूरिया का सार देवी वहां से पूरा चेतर देखता है पूरे अल्मुडा का पूरा नजारा दिखता है तो वहाँ पकाफी फोर्नर्स भी रहते हैं उन्होंनेранe बनाए हुए है यह यहां से टॉप से सारा नजारा दिखता है भी बादल हटंगे ऊपर जब यह बारल हटे पर लेखते हैं अगला गाम क्या होता है तो हो गई है खाने के तैयारी और खाना बन चुका है हमारा यह रहा बनाए क्या खाने में क्या बनाए खाने में आपको दिखाऊंगा मैं इदे कि दाल है चावल हैं सुलाद है और क्या है कैसा बनाए बताओ अच्छा बनाए क्या देख रही हूं अच्छा ठीक है तो आपको एक बाद जरो दिखाएता हूं सा कहीं भी कोई बादल नहीं लगा दिखाई दे रहा है देखो सारा बादल हट चुगा है जैसे धूप आती रहते यह से बादल जाते रहते हैं यह नीचे का शहर है कि अभी दोड़ा कम दिखाई दे रहा हो पाड़ी के पीछे भी थोड़ा सा कि यहां से बादले स्टार्ट थे और यहां तक लगे हो थे सब अट चुक है अभी चलिए फिर खाना वाना खाते हैं और उसके बाद से मिलता हूं आप से तो फिलाल दोस्तों अभी हो गए हैं शाम के पांच बज़के पचास मिनट और बहुत ही सुबर का मैंने आपको संसेट होने वाला है देखो आप बहुत लंबे समय से विलोग आनी रहे हैं और कि कामें व्यस्ता इसलिए नहीं आरे लिए अप कंटीनि करने कोशे करूंगा तो बने रहे हैं सौरपनी विलोग के साथ में संसेट में दिखाऊंगा आपको जैसे संसेट होगा मैं आपको प हिलाल पहाड का मोसम थोड़ दिर में संसेट होने वाला है जिरू दिखाऊंगा आपको बहुत सुन्दर लगता है संसेट सूरज जा चुका है में पुरा आसमा लाल लाल हो रहा है यहां पर दोस्तों यह है हमारे में नाइट विउ लाइटिंग लाइटिंग बनी हुए उनमें लाइट चली हुई है यह हमारी बालकनी हो गई यहां पर पूरे पाहर पर सब घर बनी हुए उनमें लाइट जली हुई है तो दोस्तो संसेट देख लिया आपने मौर्णिंग का जो व्यू था वह बहुत प्यारा था वह भी मैंने दिखाया आपको फिलहाल विलॉग की अंडिंग का समय आ गया है बहुत लंबे समय से विलॉग में नहीं बना रहा हूं तो आज बहुत अच्छा विलॉग में नहीं और कोशी करूंगा यार में कंटिनी विलॉग लाने कि अब काफी सारे दोस्त मेरे ऐसे बोल रहे थे कि बहुत लंब समय हो गया आप लोग नहीं बना रहे हो का दिक्कत परिशानी आ रही है क्यों विलॉग नहीं आ आ पा रहे हैं तो दोस्तों कुछ परिशानी चलते रहे लाइफ में कभी बिजी हो गए कभी कुछ काम आ गया है कुछ परिशिती अजीब सी चलते रहते हैं तो उसके कारण विलॉग नहीं आ पार था लिगन आप कोशी करूंगा कंटिनी विलॉग करने की जितने मी लोग आप मुझे देखते हो उन सब से मैं सौरी बोलूग और क कोशी करूंगा नेक्ट राइम से विलॉग कंटिनी अगरने की और अच्छे च्छे व्यू उत्राघंड की पहाड़ी कल्चर पहाड़ी कल्चर और उत्राघंड के जो अच्छे ची नजा रहे हैं उनको में हमेशे आपके सामिल लाता रहूँगा तब तक के लिए जय इन बाइब जय बाइब बाइब